नमस्कार साथियों, मैं Twinkle Wadhwani, Aryavart NEWS NETWORK में आपका स्वागत है। दुनिया के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटरों में से एक और भारतीय टेस्ट टीम के कप्तान Virat Kohli के लिए मौजूदा समय कुछ अच्छा नहीं गुजर रहा है, जहां ICC T20 World Cup के बाद Virat Kohli ने खुद ब खुद टी20 की कप्तानी छोड़ने की बात कही थी और T20 World Cup में भारतीय टीम के शर्मनाक प्रदर्शन के बाद उन्होंने इस पर अमल भी किया और उन्होंने टी20 की कप्तानी छोड़ दी थी। वहीं दूसरी तरफ अब बीसीसीआई ने Virat Kohli को एक और जोरदार झटका दिया है। दरअसल बीसीसीआई ने दक्षिण अफ्रीका के लिए चुने गए टीम में Virat Kohli से वनडे की कप्तानी छीन ली है। एक कप्तान के रूप में अगर Virat Kohli के प्रदर्शन की बात करें तो वह संतोषजनक रहा है, लेकिन इस दौरान टीम कोई भी आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीत सकी थी। 2017 चैंपियन ट्रॉफी के फाइनल में, 2019 वनडे वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में और 2021 में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में टीम को हार मिली। बात पिछले दिनों हुई टी20 विश्व कप की करें तो इसमें टीम सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुंच पाई थी। पिछले दिनों कोच रवि शास्त्री का कार्यकाल खत्म हुआ है। उनकी जगह राहुल द्रविड़ टीम को नया कोच बनाया गया है। शास्त्री के जाते ही कोहली का कद घटने लगा है। तभी से कयास लगाए जा रहे हैं कि Rohit Sharma को टी20 के बाद वनडे टीम की कमान भी दी जा सकती है। बुधवार को बीसीसीआई की ओर से रोहित को नया वनडे कप्तान बना दिया गया, यानी कोहली अब सिर्फ टेस्ट के कप्तान रहेंगे। Virat Kohli के वनडे रिकॉर्ड की बात करें तो उन्होंने पंचानवे मैच में टीम की कप्तानी की है। पैंसठ में उन्हें जीत मिली है जबकि 27 में हार, यानी उन्होंने अड़सठ फीसदी मुकाबले जीते हैं। वहीं Rohit Sharma भी वनडे की कप्तानी समय-समय पर करते रहे हैं। उन्होंने 10 में से 8 मुकाबले जीते हैं और 2 हारे हैं, यानी 80% मैच जीते हैं। Rohit Sharma इंटरनेशनल के अलावा आईपीएल में भी अपना लोहा मनवा चुके हैं। उन्होंने बतौर कप्तान मुंबई इंडियंस को 5 बार चैंपियन बनाया है। दूसरी ओर Virat Kohli अब तक बतौर खिलाड़ी और बतौर कप्तान आईपीएल का खिताब नहीं जीत सके हैं। वह आईपीएल टीम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की कप्तानी भी छोड़ चुके हैं। साथियों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त अपनी दोस्त ट्विंकल को। Bye bye.